इस वीडियो में 74 वे गंतंत्र दिवस समारों से संबंधित रोचक जानकारी लेकर आए हैं। मुख्य बिंदु राजपत के कर्तव्यपत बनने के बाद होने जा रहे गंतंत्र दिवस समारों को यादगार बनाने के लिए इस बार भव्य और यादगार परेट के साथ सांस्पितिक कार्यक्रमों में कई नई शुरू की जा रही है। राफेल और सुखोई समेट बायुसेना के लड़ाकू विमानों के आकाशिय कर्तवों के साथ पहली बार कर्तव्यपत पर नौसेना का सबसे पुराना टुही विमान आयलर तीस कर्तव्यपत के आकाश पर पहली और आखिरी बार अपने जोहर दिखाएंगे। सास्कृतिक जाकिया भी बदलते भारत के नए अंदाज और अहसास का अनुभव कराएंगी। प्रक्षा सचेव गिर्धर अर्माने ने गंतंत्रत दिवस परेड कार्यक्रमों के बारे में कहा कि कुल 45,000 दर्शक राष्ट्रिय राजधानी में कर्तव्य पतपर भव्य गंतंत्रत दिवस 2023 परेड देखने आएंगे। जब की वी आईपी मेहमानों को 12,000 अतिती पास ही जारी किये जाएंगे जिनकी संख्या पहले 50,000 से 60,000 से भी अधिक होती थी। बीटिंग दर रिट्रीट समारोह की 10% सीटे भी आम जनता के लिए आरक्षित की गई हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जन्भागी दारी के द्रिश्टिकोन को दर्शाते हुए समारोह की योजना बनाए गई है। समारोह की शुरुआत नेताजी सुभाष्चंड गोस और आयने के दिगजो और आदिवासी समुदाय के वीरोह को श्रधानजली होगी जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में अतुलनिय योगदान गिया। इस साल प्रंतंत्र दिवस समारोह की तहट कई नए कार्यक्रम आयोजित लिये जा रहे हैं जिनमें मिलिटरी टैटू और ट्राइबल डांस फेस्टिवल, वीर गाथा दो तशबलव शून्य, वंदे भारतम नृत्य प्रतियोगिता का दूसरा संसकरन, राष्ट्रिय शस्त्र बल भॉस शो, खुकुरी डांस, गतका, मल्लखम, कल्वी पट्टू, थॉन्टा, मोटरसाइक्ल डिस्पले, एर वारियर ड्रिल, नेवी बेंड और मार्शल आर्ट का प्रदर्शन करेंगे। इसमें 23 फाइटर जैट, 18 हेलिकॉप्टर, 8 मिलिटरी ट्रांस्पोर्ट विमान और एक पुराना विमान होगा, और यह पुराना विंटेज विमान नौसेना का टोही विमान I.L.38 होगा। इसमेंगे।